हेलो दोस्तों आज सुबह हम निकल गएते चिटकुल से और अभी हम पहुचे हैं नारकंडा अभी इस होटल में हम लेंच करने के लिए आपर बैटे हैं लेंच करके मैं इसे निकलेंगे आगे के लिए देन पहला स्टॉप हमारा होगा चंडिगर्ड वहाँ पर अपने दो दोस्तों का हम ड्रॉप करेंगे देन हम दिल्ली के लिए रावाना हो जाएंगे लेंच अभी हमने कर लिया है हम निकल भी गए हैं बाकी रहा चिटकुल का सफर की बहुत अच्छा ये सफर रहा है हमारा चिटकुल का बहुत कूपतर जगा है चिटकुल इंडिया का लास्ट विलेज भी है उसके आगे तिबद बॉर्डर भी शुरू जाता है दन सफर अभी हमारा आज एंड हो जाएगा सफर का तो दुख तो बहुत हो रहा है जितने खुशी सफर शुरू होने की होती उतना ही दुख सफर खता होने का भी होता है बाकी बहुत जगह हमने एक्स्पोर करी हैं यहां पर सांगला वैली रक्षम कलपा वैली अब बस चिटकुल की यादे लेके जा रहे है साथ में और कुछ अच्छी मेमरीज भी जो हम सब ने यहां पर इंज्वाई किया बहुत ज़्यादा है कि अब बाकी अभी सफर में देखते हैं अभी शिम्ला एंड कुफरी में थोड़ी देर हम देखेंगे रुकेंगे श्यायदाओं पर शिम्ला यहां से 14 किलो मेटर दूर रह गया है अभी मौसम अच्छा है यहां पर अब जैसे हम पहाड से ने जी जाएंगे गर्मियों बड़ती आ रही है अभी दिल्ली में तो बहुत जादा ही गर्मी होगी मौसम अटेंगे रह जाएंगे जाएंगे आएंगे आएंगे च्छाइंगे और शिम्ली आचाँ जाले लिए जाएंगे पासे रहें जाएंगे इन्सराव टेरेन चाहें तो बहुत पासेखेंगे भी यह हम कुफरी पहुच गया है कि यहां पर थोड़े रिलाक्स अभी करने के रुके हैं कुफरी के थोड़े आगे भी हम खड़े है कि सफ़र कैंड में देखने के मिलेगा यह बहुत बुरा लगता है से पहाड़ों को देखके दोस्तों अपने व्लॉग को में खतम करता हूं एंड मिलता हूं मैं आपको व्लॉण प्र। प्र। घब एंज हम यह थोस्तों इन बनापना के ठाओर है से घख कहा गवझे हैं आपको ओता है,से ऐाम में आपको सके हैं आपको नगिया आपकर हैं 새के हैं ल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल